So what's up guys, welcome to my YouTube channel. So आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं alpha matte के रिगार्डिंग एंड ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो रिसेंटली अभी Adobe ने लेटेस्ट वर्जन के अंदर कुछ चेंजेस करे हैं इस वाले फीचर में। सो, मैं उन सारे फीचर्स की बात भी करने वाला हूँ। सो, वीडियो को शुरू करते हैं without wasting any time. So यहाँ पे हमने After Effects को ओपन कर लिया है। सो, मैं अभी यहाँ पे एक इमेज को लेके आ रहा हूँ कुछ इस टाइप से, और मैं यहाँ पे इस इमेज को स्केल कर रहा हूँ समथिंग लाइक this. ठीक है, आप यहाँ पे और कुछ भी ले सकते हैं, लाइक शेप क्रिएट कर सकते हैं, कुछ भी। अब मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे सिंपली टाइप किया डिज़ाइन और इसका कलर आप लोग कुछ भी ले सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे प्रेस किया पी, पी फॉर पोजीशन, एक की लगाई, कुछ फ्रेम पीछे गया और यहाँ पे मैं इसको एनिमेट कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से। नाउ से इसके बाद मैंने यहाँ पे किया सिलेक्ट सारी यहाँ पे की फ्रेम्स को, राइट क्लिक किया, key frame assistant and then easy ease. So मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत इसे स्मूथ कर रहा हूँ। सो अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है बेसिक्स के रिगार्डिंग, सो आप लोग जाके देख सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। सो यहाँ पे हमारे पास एक सिंपल सी यहाँ पे एनिमेशन आ चुकी है। सो अब मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मुझे इस टेक्स्ट को इस इमेज के अंदर से रिवील करना है। ठीक है, सो इससे पहले हम लोग यहाँ पे एक चीज़ समझ लेते हैं, वो क्या है, एक जो इमेज होती है ना वो आर जी बी ए से मिलके बनती है। It means red, green, blue and alpha. And कई बार ऐसा भी होता है किसी इमेज के अंदर अल्फ़ा नहीं होता है। ठीक है, इतना आप यहाँ पे ध्यान रखो। अब मैं वापस गया After Effects के अंदर और अभी के लिए मैं यहाँ पे इसकी आइज कर रहा हूँ क्लोज, एंड then मैंने यहाँ पे क्लिक किया इमेज के ऊपर। जैसा कि मैंने आपको बताया था एक इमेज कैसे बनती है with the combination of R G B A. ठीक है, सो यहाँ पे आपको मिलते हैं चैनल्स। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ so now we can see इस इमेज का रेड चैनल। ऐसे मैं यहाँ पे चेक कर सकता हूँ ब्लू, ग्रीन एंड ऑल। अब यहाँ पे हमारे पास एक होता है alpha channel. अल्फ़ा का मतलब यहाँ पे क्या होता है, बेसिकली ट्रांसपेरेंसी। सो हालांकि अभी हमारे पास इस इमेज के अंदर कोई भी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, सो After Effects इस इमेज को as a complete alpha count कर रहा है। अब अल्फ़ा को समझने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सिंपली यहाँ पे आया। कई बार ऐसा होता है कि हमें ना कुछ ऐसी इमेजेस की नीड होती है जिनका बैकग्राउंड ना हो। ठीक है, सो दैट्स वाई हम लोग पीएनजी इमेज को डाउनलोड करते हैं इंटरनेट से। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं यहाँ पे एक इमेज को यहाँ पे लेके आ रहा हूँ, सो वी कैन सी अभी इस इमेज के ना पीछे कोई भी बैकग्राउंड नहीं है। इट मीन्स इस इमेज के अंदर यहाँ पे अल्फ़ा इंक्लूड है। अगर इस इमेज में अल्फ़ा इंक्लूड नहीं होता सो इसके बैकग्राउंड में वाइट या फिर you know कोई भी ब्लैक कलर आपको देखने को मिलता। अगर मैं यहाँ पे इसका यहाँ पे चेक करता हूँ alpha, so we can see कुछ इस टाइप से, ठीक है। हमें सिर्फ इसका इतना पार्ट विजिबल है, ध्यान रखना this white area is visible और जो ब्लैक एरिया होता है वो विजिबल नहीं होता है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ इसके ट्रांसपेरेंसी ग्रिड में, so now we can see अभी इस इमेज के अंदर अल्फ़ा है, दैट्स वाई ये ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। सो अल्फ़ा का मतलब क्या होता है, ट्रांसपेरेंसी। सो मैं वापस यहाँ पे आया, बट इस इमेज में ऐसी कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। So by default After Effects इस पूरी इमेज को अल्फ़ा काउंट कर रहा है। आई होप करता हूँ आपको यहाँ पे इतना समझ में आ गया होगा, बिकॉज दिस इज़ इंपॉर्टेंट. अब मैंने क्या किया, वापस से यहाँ पे इसकी आइज को ओपन किया। नाउ आवर कंसर्न इज मुझे इस टेक्स्ट को इस इमेज के अंदर से रिवील करना है। अभी ये टेक्स्ट बाहर से आ रही है, ठीक है। सो इसके लिए मैंने क्या किया, इस इमेज को मैं नीचे लेके गया कुछ इस टाइप से, और यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलते हैं मैट के। सो बहुत से लोगों को यहाँ पे ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहे होंगे, और इसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे जाओ एक्सपेंड में, यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे क्लिक करो कॉलम और आपको यहाँ पे सारे मोड्स मिल जाते हैं, ठीक है। सो वन मोर थिंग, बहुत से स्टूडेंट्स को यहाँ पे ऑप्शन कुछ डिफरेंट देखने को मिल रहे होंगे। सो मैं आपको ये बता देता हूँ कि मैं अभी Adobe के लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहा हूँ 2024, एंड प्रीवियस वाले वर्जन में ये वाले ऑप्शंस अवेलेबल नहीं हैं। सो Adobe ने यहाँ पे कुछ थोड़े बहुत चेंजेस कर रखे हैं, अभी मैं आपको यहाँ पे समझा दूंगा। अब आपको क्या करना है, इस आइकन को लेके जाना है यहाँ पे, and this is not parenting के ऑप्शंस, ठीक है। ये पेरेंटिंग वाले ऑप्शन नहीं है, पेरेंटिंग वाले ऑप्शंस यहाँ पे हैं, ठीक है। ये alpha matte वाले ऑप्शन है। या तो आप इसको यहाँ पे कुछ इस टाइप से alpha matte कर सकते हो, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, यहाँ पे क्लिक करो और इस इमेज को यहाँ पे करो सिलेक्ट। सो इससे क्या होगा, ये लेयर अब alpha matte में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। Now if I play this, we can see अब ये जो टेक्स्ट है ये इस इमेज के अंदर से रिवील हो रहा है। अब एक्चुअल में क्या हो रहा है, ये जो टेक्स्ट है ये इस इमेज का अल्फ़ा यूज़ कर रहा है रिवील करने के लिए। दैट इज़ द रीज़न कि ये टेक्स्ट सिर्फ इतने साइज़ में है जितने साइज़ में ये इमेज है। Got it. अगर मैं यहाँ पे इस इमेज का साइज़ इंक्रीज़ करता हूँ कुछ इस टाइप से, नाउ वी कैन सी इसका और भी पार्ट रिवील हो रहा है, ठीक है। सो ये जो टेक्स्ट है ये इस इमेज का अल्फ़ा यूज़ कर रहा है। अब यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, it can be video, it can be any kind of shape and all. Got it. अब मैंने क्या किया, मैं इसे यहाँ पे कर रहा हूँ नन, और मैं यहाँ पे इसका कर रहा हूँ कलर नियर बाय रेड, और अब मैं इसका करने वाला हूँ अपोजिट। मैंने यहाँ पे इसकी आइज़ को ओपन किया और मैं सिंपली इस इमेज को नीचे लेके आ गया। और अब मैं क्या करने वाला हूँ, थोड़ा सा यहाँ पे इसका साइज़ मैं छोटा कर रहा हूँ। वन मोर थिंग, अगर मैं यहाँ पे अभी इसकी मैंने आइज़ क्लोज कर दी और अगर मैं इसका भी यहाँ पे अल्फ़ा चेक करता हूँ इस टेक्स्ट का, सो वी कैन सी कुछ इस टाइप से। लेकिन अभी यहाँ पे ब्लू में कोई भी वैल्यू नहीं है बिकॉज जो ये टेक्स्ट है इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ रेड कलर है, रेड कलर की वैल्यूज़ अवेलेबल हैं। दैट इज़ द रीज़न कि यहाँ पे ग्रीन या ब्लू हमें शो नहीं कर रहा है, बट रेड शो करेगा, ठीक है, कुछ इस टाइप से। वापस से मैं यहाँ पे इससे कर रहा हूँ। अब मैंने क्या किया, मैंने सिंपली इसे यहाँ पे कर दिया क्या, alpha matte, क्लिक करो। अब क्या हो रहा है, ये इमेज इस टेक्स्ट का अल्फ़ा यूज़ कर रही है। इट मीन्स जितने एरिया में ये टेक्स्ट होगा सिर्फ उतने एरिया में हमारी इमेज विजिबल होगी। गॉट इट? जितने एरिया में ये टेक्स्ट होगा। अब आप लोग बोलोगे कि टेक्स्ट तो यहाँ पे विजिबल है, बट ये यहाँ से शुरू क्यों हो रहा है? बिकॉज जो ये इमेज है ये साइज़ में छोटी है। जैसे ही आप इस इमेज को स्केल करोगे, नाउ वी कैन सी आगे बढ़ गया ये, ठीक है। सो आई होप करता हूँ कि अभी तक आपको यहाँ पे alpha matte का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। अब इसके लिए हम लोग एक एग्जांपल और लेने वाले हैं। मैं यहाँ पे गया, यहाँ पे एक मैं इमेज को लेके आया। Again this is alpha image. क्यों? क्योंकि इसका जो बैकग्राउंड है वो ट्रांसपेरेंट है। आप लोग यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। मतलब अगर मैं इसके पीछे कोई भी बैकग्राउंड लगाऊंगा तो वो आप उसे देख सकते हो। सो, अब मैंने प्रेस किया P, P for position and R, R for rotation. First frame पे गए, की लगाई, इन दोनों को मैंने यहाँ पे कर दिया आगे, और थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसे स्केल भी कर लेता हूँ नियर बाय सेवेंटी, और मैंने इस इमेज को नीचे की तरफ शिफ्ट कर दिया। मैं इसे एनिमेट करने वाला हूँ नीचे से ऊपर, और रोटेशन मैंने यहाँ पे कर दे रहा हूँ twenty. So we can see हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिल रहा है। Select all the key frames, right click, key frame assistant and then easy ease. और पोजीशन को मैं यहाँ पे हल्का सा कुछ इस टाइप से रख रहा हूँ, ठीक है। सो हमारे पास एक यहाँ पे डिसेंट सी एनिमेशन आ गई है। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ किया कुछ इस टाइप से, ठीक है। कलर मैंने यहाँ पे इसका वाइट रख दिया। अब एक बात ध्यान रखना, After Effects के अंदर दो चीज़ें होती हैं, alpha matte and luma matte. Alpha matte में कलर कुछ भी हो कोई मैटर नहीं करता, लूमा मैट में मैटर करता है, बट अभी हम लोग यहाँ पे सीख रहे हैं alpha matte. लूमा मैट की बात मैं नेक्स्ट वीडियो में करने वाला हूँ। अब मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि जो ये इमेज है वो इस शेप के अंदर से रिवील हो। सिंपल है, इमेज में जाओ, मेक श्योर शेप ऊपर होनी चाहिए, इमेज में जाओ, इसे यहाँ पे कर दो आप alpha matte, कुछ इस टाइप से। So now we can see हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, पहले वाले वर्जन में क्या था कि आपको ना यहाँ पे ऑप्शन लिखे हुए मेंशन होते थे, like alpha matte, alpha inverted matte, luma matte and all. So अब इन लोगों ने क्या कर दिया है, यहाँ पे एक ऑप्शन दे दिया है एंड बाय डिफ़ॉल्ट ये alpha matte रहता है। अगर आप इस पर क्लिक करोगे सो ये चेंज हो जाएगा लूमा मैट, ठीक है। वापस क्लिक करते हैं। अब अगर मुझे यहाँ पे इसे करना हो alpha inverted matte, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, सो ये इसका इन्वर्ट कर देगा। अब इन्वर्ट का मतलब यहाँ पे क्या होता है, इसे आप समझो कि जितने एरिया में इस शेप का अल्फ़ा होगा उतने एरिया में इमेज शो नहीं करेगी, उसके अपोजिट शो करेगी, ठीक है। जैसे कि इस इमेज का अल्फ़ा हमारे पास यहाँ पे इतना था, तो इसका अपोजिट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे वापस से क्लिक करेंगे सो ये हट जाएगा, ठीक है। सो ऐसे ही आप यहाँ पे और भी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैं अभी यहाँ पे आपको एक और एग्जांपल दे रहा हूँ। एक यहाँ पे सर्कल ड्रॉ किया कुछ इस टाइप से, और एस प्रेस किया, स्केल यहाँ पे की लगा दी, इसे मैंने आगे शिफ्ट किया, इसे यहाँ पे कर दिया ज़ीरो, और आगे जाके इस वाले की फ्रेम पे मैंने यहाँ पे इसे कर दिया स्केल कुछ इस टाइप से। अब मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि इस शेप के थ्रू ये इमेज रिवील हो। सो क्या करना पड़ेगा, सिंपली यहाँ पे करो सिलेक्ट इस लेयर को इमेज की and then alpha matte. So we can see कुछ इस टाइप से हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। काफ़ी बेसिक यहाँ पे मैंने इसे बताया है, बट आने वाली वीडियोस में जब हम फ्यूचर में VFX की वीडियोस बनाएंगे सो हम लोग इसका बहुत यूज़ करते हैं और यूज़ हमने किया भी है प्रीवियस वीडियोस में, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग एक चीज़ समझने वाले हैं विच इज़ सो इम्पॉर्टेंट. पहले वाले वर्जन में एक इशू था, बट इस वाले वर्जन में वो सॉल्व हो चुका है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे गया, इस वाले कॉम्पोजिशन में मैंने क्या किया, एक टेक्स्ट यहाँ पे टाइप किया लाइक मोशन, और इसका यहाँ पे मैंने कर दिया कलर वाइट, ठीक है। और इसको मैंने यहाँ पे स्केल कर दिया और इसको मैंने यहाँ पे एनिमेट कर दिया कुछ इस टाइप से। पी प्रेस किया, की लगाई, इसे मैंने पीछे शिफ्ट कर दिया, सॉरी यहाँ पे यहाँ पे मैंने की फ्रेम ऐड किया, इसे मैंने यहाँ पे पीछे शिफ्ट कर दिया और मैंने यहाँ पे इसे आगे कर दिया। अब गाइस मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मुझे इस इमेज को इस शेप के अंदर से रिवील करना है, जैसे कि मिस्टर बीस्ट की यहाँ पे फ़ोटो आ रही है। सो, पहले वाले वर्जन में हम लोग क्या करते थे, इस शेप की हम लोग लेते थे डुप्लीकेट कॉपी कंट्रोल डी से, इसे हम लोग रखते थे टॉप पर एंड then यहाँ पे अगेन इसे करते थे कुछ इस टाइप से alpha matte. Now we can see it means जितने बार हमें इस टाइप का वर्क करना है उतने बार हमें इस शेप की डुप्लीकेट कॉपी लेनी पड़ती थी। अब एक दो बार तो ठीक है, बट कई बार ऐसा होता है कि आपको पाँच छः बार आपको रिपीट करना है। सो क्या होता है कि आपको बार बार आपको शेप की you know duplicate copies लेनी पड़ती है, alpha matte करना पड़ता है। इससे क्या होता है कि यहाँ पे ना टाइमलाइन पे बहुत सारी लेयर्स यहाँ पे हो जाती है, which is so time taking. But इस वाले वर्जन में क्या हो गया है कि ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो गई है। वापस से मैं यहाँ पे से कर रहा हूँ अनटेक, डिलीट करते हैं। अब आपको कुछ नहीं करना, सिंपली आप एक लेयर के साथ मल्टीपल इमेजेस को और टेक्स्ट को या फुटेज को मैट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे इसे कर दिया कुछ इस टाइप से। अब मैं यहाँ पे इसे प्ले करता हूँ, नाउ ये सेम वर्क कर रहा है, गॉट इट। ये यहाँ पे एक बहुत अच्छा फीचर है, आप लोग इसे यूज़ कर सकते हैं alpha matte का। एंड alpha inverted matte आपको समझ में आ ही गया होगा। सो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लूमा मैट के बारे में। सो गाइस आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। I hope करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो सो आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स होते हैं आपको वीडियो के रिगार्डिंग, आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पर, हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। सो तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।